जय माता दी। मातंगी महाकाली आपके भंडारे भरे, आपके घर में सुख समृद्धि, ऐश्वर्य कीर्ति लाए। दिपावली की अग्रिम हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी को हम दिपावली दिपावली के संबंधित में जानकारी देना चाहते हैं, इसीलिए बहुत ही शॉर्ट में ये वीडियो हम आपको दे रहे हैं जानकारियों सहित। तो आप क्या करेंगे, आप, आप एकादशी से ही दीपक को लगाना प्रारंभ कर देंगे। घर के दरवाजे पे दोनों ओर आपको एक एक दीपक रखने हैं। आप सामान्य तेल से ही दीपक जला सकते हैं, आपको कोई विशेष तेल की आवश्यकता नहीं है, आपको बस दीप लगाना है, यह आवश्यक है। और घर के मंदिर में आप अब तक अगर घी का दीपक नहीं लगा रहे हैं तो एक घी का दीपक और एक तेल का दीपक अवश्य लगाएं। तेल कोई सा भी हो सकता है, सरसों का भी हो तो भी अच्छा है। दूसरी बात, ये दीपक आप नियम से लगाएंगे। दूसरी बात ये आती है कि ये दीपक कब तक लगाना है। ये दीपक आपको दूज तक लगाना है, दिवाली के बाद जो दूज आएगी उस दिन तक लगाना है। उसके बाद आप फिर उधर एकादशी को लगा सकते हैं पूर्णिमा तक, और इस प्रकार से आप ये दीपों को लगा सकते हैं। अच्छा, अभी इधर दिपावली पे आपको क्या करना है, दिपावली पे दिपावली के लिए आपको धनतेरस से ही पूजा करनी है। धन्वंतरी देव को याद करते हुए उस दिन पूजा करनी है। आपको चौमुखा दीपक घर के द्वार के, घर के आंगन में अगर जगह है तो वहां व्यवस्थित लगाना है। संध्या काल में सूर्योदय होने से पहले आपको दीपक लगा देना है। सूर्योदय के बाद तक कम से कम पंद्रह बीस मिनट वो जलना चाहिए। ये चौमुखा दीपक होगा, आप इसको दक्षिण दिशा में भी लगा सकते हैं या घर के आंगन में लगा सकते हैं। इसको लगाने के पहले आप पोछा लगा दें या लीप दें बहुत अच्छे से, उस पर रंगोली मांडे। रंगोली सजाने के बाद उसके ऊपर अनाज रखें, अनाज के ऊपर दीपक को रखना है। दीपक स्थापित करके उसमें चौमुखा बत्ती का दीपक जो लगता है उस प्रकार से लगाना है। कुछ लोग उसको आटे का भी बना सकते हैं और कुछ लोग जो सामान्य दिया मिट्टी का आता है उसको भी लगा सकते हैं। इसको लगाने के उपरांत इसका पूजन करके इसके अंदर भोग प्रसादी आपको डालना है और यम देवता से प्रार्थना करनी है घर की सुख समृद्धि, ऐश्वर्य कीर्ति और घर में जितने भी लोग हैं वो पूर्ण सुखी समृद्ध रहे, किसी की अकाल मृत्यु ना हो, इस प्रकार की कामना करना चाहिए। यदि किसी की पूर्व में हो गई हो तो उसकी मुक्ति के लिए, उसके बंधन मुक्ति के लिए, उसकी तृप्ति शांति के लिए प्रार्थना करना चाहिए। इस प्रकार से आप ये कर सकते हैं और इसको पांच दिन आप लगातार लगा सकते हैं, इसमें कोई दोष नहीं है। लेकिन यदि आप पांच दिन नहीं लगाना चाहते हैं तो आप त्रयोदशी और चतुर्दशी दो दिन अवश्य लगाएं। दिपावली के दिन आप महालक्ष्मी की जब पूजा करते हैं तो साथ में अपने कुल देवी देवता, अपने घर के पितरों, इष्ट आराध्य आदि की भी पूजा करना चाहिए या उनका स्मरण अवश्य करना चाहिए। और जो भगवती को भोग अर्पण कर रहे हैं, महालक्ष्मी को भोग अर्पण कर रहे हैं, उनसे कामना करना चाहिए कि हे जगत जननी, हे सबके उदर का पोषण करने वाली, हे सबको अन्न धन का भंडार देने वाली देवी, हमारे कुल के समस्त पितरों को शांति करें, तृप्त करें और जो जीवित हैं उन सबका कल्याण करें, सुख समृद्धि ऐश्वर्य कीर्ति आरोग्यता प्रदान करें।
और आप स्थिर रूप से हमारे यहाँ निवास करें, इस प्रकार की कामना करना चाहिए। लक्ष्मी जी की सद, कभी भी अकेले पूजा नहीं करना चाहिए, सदैव गणपति सरस्वती के साथ पूजा करना चाहिए। नारायण की प्रतिमा घर में हो या फोटो हो तो उनकी भी पूजा करना चाहिए, यह बहुत ही उत्तम माना गया है। लक्ष्मी की फोटो अगर बैठी हुई हो तो बहुत अच्छी मानी जाती है, अभय मुद्रा में हो, धन के साथ हो। वे अगर नारायण के साथ है तो और उत्तम। वे अगर गरुड़ वाहन पर बैठी हैं या गज के ऊपर बैठी हैं तो भी उत्तम माना जाता है। उल्लू पर बैठी हुई लक्ष्मी का पूजन जो है अच्छा नहीं माना जाता है, तो इसका भी ध्यान रखना चाहिए। कुछ लोग विशेष करके ही उल्लू के साथ की लक्ष्मी को ढूंढ करके लाते हैं, घर में विराजमान करते हैं, क्योंकि वे तंत्र मंत्र से संबंधित क्रियाओं में संलग्न व्यक्ति होते हैं तो वे लोग करते हैं, परंतु गृहस्थ को लक्ष्मी नारायण की सम्मिलित पूजा अवश्य करना चाहिए। पितरों के निमित्त सुबह से ही दान धर्म आदि कर देना चाहिए और अगले दिन जो लोग भी मांगने आते हैं उनको भी दान आदि करना चाहिए। सदैव अतिथि को दिया गया दान, पशु पक्षियों को दिया गया दान, गाय आदि को दिया गया दान, चारा खली आदि जो दिया जाता है, और दिवाली के बाद गोवर्धन पूजा का भी विशेष महत्व है, पशुओं की पूजा की जाती है। तो ये सब हमारे पितरों को और प्रसन्न करता है, हमारे घर में खुशहाली सुख समृद्धि लेकर के आता है। तो यह दान पुण्य हमें करना चाहिए। आ, कई लोग धन का दान देने से डरते हैं, तो आप धन का दान न करें, अन्न का दान कर दें। इस दिन कई लोग जुआ सट्टा आदि खेलते हैं, तो ये परंपरा को मैं दूषित मानता हूँ। मैं मैं नहीं मानता कि इस परंपरा से घर में खुशहाली आती है, वरना अपितु हमारे घर का धन का हास भी होता है। कई घरों में यह क्लेश की वजह बन जाती है। तो मदिरा पान और तामसिक वृत्तियां जो भी है, मदिरा पान, जुआ सट्टा, इन सबसे आपको बचना चाहिए। आपको शुभ कर्म करने चाहिए और इसको रिवाज के रूप में अपनाना नहीं चाहिए। जो जो चीजें घर में सुख शांति नहीं लाती उसको रिवाज नहीं मानना चाहिए। तो इस प्रकार की चीजों को आप करके दिपावली का त्योहार जो है सौहार्दपूर्ण मना सकते हैं। जिनके यहाँ गमी हूँ इन दिनों में, वो किसी पड़ोसी को कह के, किसी बहन बेटी रिश्तेदार से कह के अपने मंदिर के सामने मंदिर को छुए बिना कोई दीपक आदि रखवा सकते हैं, जो वो अपने घर से ले आए और आपके यहाँ द्वार पर रख जाएं और मंदिर पे रख जाएं। इन दिनों में मंदिर सूने नहीं होने चाहिए, द्वार पर बिना दीपक के द्वार नहीं होना चाहिए। आपके घर में कोई अशुभ घटना हुई है, उसका तात्पर्य ये नहीं कि सदैव आप कभी खुशी मनाएंगे ही नहीं आगे। जो आपको आगे करना है तो देव योग से आपको उनके साथ अभी ही जुड़ना चाहिए, आपको उनके निमित्त ये सब करना चाहिए। या फिर गरुड़ पुराण आदि का जो पाठ करने पंडित जी आते हैं, आप उनसे दीपक आदि प्रज्वलित करवा सकते हैं, उनको आप दान दक्षिणा देके उनको तृप्त अवश्य कीजिए। तो इस प्रकार के कर्म किए जा सकते हैं। जन्म के सूले में पूजा आदि नहीं होती तब भी इन्हीं बातों का ध्यान रखा जाए। आप किसी बड़े बुजुर्ग से जो आस पड़ोस में रहते हैं उनको बुला करके आप दीपक आदि लगवा सकते हैं।
आपको करना चाहिए। भगवान को सूना नहीं रखना चाहिए, घर में अंधेरा नहीं होना चाहिए और ये प्रकाश का पर्व है, प्रकाश होना चाहिए। और प्रकाश का पर्व सिर्फ दीपक जलाने का प्रकाश ना हो, हमारे मन में ज्ञान भक्ति का प्रकाश भी हो, इस प्रकार का ध्यान रखना चाहिए। आप सभी प्रकार के भोग जो उचित हो, तामसिक ना हो, भगवती को अर्पण कर सकते हैं। जो भी नया नवीन इस मौसम का पदार्थ आता है वो सब आप भगवती को अवश्य अर्पण करें। यदि आप खेती धन धान्य वाले व्यक्ति हैं तो अपने यहाँ जो भी उपज हुई हो उसका एक हिस्सा दान के लिए और एक हिस्सा भगवती की कृपा से अपने पास सुरक्षित रखने के निमित्त भगवती के सामने अवश्य रखना चाहिए और उसका पूजन आदि करके अपने अपने स्थान पर उचित रूप से रख करके अन्य दान भी देना चाहिए। और इस प्रकार से दिपावली पूजन हमें संतोषप्रद तरीके से मनाना चाहिए। ये पांच दिवस का विशेष पर्व है, इसे मनाना ही चाहिए। तो इसी के साथ पुनः पुनः आपको दिपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। जय मोड़ेश्वरी, बोल बम, जय माता दी।
ॐ मणिक्यमिणावप्लालयन्तीं मदालसां मञ्जुलवाग्विलासां महेन्द्रनीलं द्युतिकोमलाङ्गीं मतं कन्या मनसा स्मरामि।